हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है लाइट रिस्टोर के ऊपर और ये लाइट रिस्टोर का जो तरीका है वो हर उस लाइट पे एप्लीकेबल होगा जो लाइट ज़्यादा से ज़्यादा ख़राब हो चुकी हो। तो इस गाड़ी में जो है ये कलर देखिए पूरा अलग हो रहा है और उसका जो इस लाइट का कलर है बिल्कुल न्यू की तरह दिख रहा है, यानी कि ये जो लाइट है बिल्कुल फ्रेश है, ये देखिए। और इधर हम आते हैं तो ये वाली लाइट में काफ़ी स्क्रैचेस हैं, ये देखिए ये गाड़ी साइड से कहीं रगड़ी है तो बहुत सारे स्क्रैच आ गए हैं इसके अंदर और कई डीप स्क्रैच भी हैं नीचे आपको दिख रहे होंगे। तो ये डीप स्क्रैच और सारा इसका कलर वगैरह बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और ये होगी बिल्कुल नई के जैसी। तो इसके लिए देखिए मैंने किया क्या है, सबसे पहले एक मैंने लिया है 2000 ग्रिड का sand paper और एक लिया है 1500 का sand paper. तो ये दो sand paper मैंने इसको भिगो के रख दिए हैं पानी के अंदर, काफ़ी देर तक भीग जाए। और ये मैंने लिया है केमिकल, तीन केमिकल हैं इसमें, एक दो और तीन, और इन तीनों केमिकल की कॉस्ट सेवेंटी रुपीज़ है। बाकी जो sand paper है, sand paper की कॉस्ट है फोर्टी रुपीज़। तो और एक मास्किंग टेप जिससे मैं ये प्रोसेस करने वाला हूँ। तो ये लाइट पे ये पूरा हम कंप्लीट करेंगे और बाद में आपको बताऊंगा कि ये केमिकल कहाँ से मिलेगा और क्या नाम है इसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले 1500 ग्रिट का sand paper लेना है हमको और इस sand paper से इसको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज अच्छे तरह से घिसना है। और घिसते हुए हम देखेंगे कि इसमें व्हाइट कलर का, यानी कि इसके ऊपर की लेयर कट के बाहर आती हुई दिखेगी हमको। तो इससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उसको कटने दीजिए और अच्छे से इसको सैंड कीजिए, यानी कि इसको अच्छे से रब कीजिए बराबर करके। जहां भी आपको और डीप स्क्रैचेस जहां दिखते हैं वहां थोड़ा अच्छे से ज़्यादा कीजिए। और कैसे करेंगे, वैसे ही क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज अच्छे तरीके से इसको सैंड करेंगे। और जब ये देखिए वाइट वाइट पूरा निकलने लगेगा इसमें, तो इस तरीके से समझना है कि ये ऊपर की लेयर हमारी साफ हो रही है। और उसके बाद हम लेंगे ये 2000 ग्रेड का sand paper. 2000 ग्रेड का sand paper हमको ठीक उसी तरह से यूज़ करना है जैसे हमने इससे पहला एक कोट किया था। तो अभी सेकेंड कोट करेंगे, इसके पूरी तरह से बराबर रब करके लेंगे। थोड़ा सा इसको हाथ से बचा के रखते हैं कि कहीं इधर उधर sand paper ज़्यादा लगे नहीं। ये देखिए इसको पूरा हमने बचाते हुए और इसको क्लीन किया। और क्लीन उसी तरीके से करना है, फिर दोबारा से वाइट लेयर आएगी इसके ऊपर और इसके बाद इसको हम बाद में क्लीन करेंगे। और ये देखिए ये पूरा आ रहा है और ये पूरी लाइट जो है आपको और ज़्यादा hazy दिखने लग जाएगी, यानी कि और गंदी दिखेगी। कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अभी ये पूरी दोबारा से अभी नई बनेगी। ये देखिए लाइट ऐसी हो गई है, इसको हमने साफ कर लिया कॉटन के कपड़े से, बहुत अच्छे से इसको साफ कर दिया, कोई भी डस्ट पार्टिकल्स इस पर नहीं होना चाहिए। अब आती है फाइनल स्टेप इसको कवर करने का। ये देखिए मैंने इसको कवर कर दिया है पुराने कपड़े से और कुछ न्यूज़पेपर वगैरह लगा के इसको मैंने कवर कर दिया। और ये एक मेरे पास स्प्रे मशीन है जो कि मैंने अमेज़न से ली थी।
और सबसे पहले इसमें हम डालेंगे सबसे पहला केमिकल जो कि है टू के क्लियर, यानी कि clear coat. और सेकंड जो हम डालेंगे इसके अंदर, ये सेकंड जो कोट डालेंगे ये केमिकल है इसका हार्डनर। और फिर आती है बारी थर्ड नंबर की, और ये थर्ड नंबर जो तीसरा केमिकल है ये है इसका थिनर। और ये तीनों प्रोडक्ट यानी कि तीनों चीज़ें एक साथ एक किट में मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे वो भी मैं आपको ही बताता हूँ। पहले इसमें हम ये कोट डाल देते हैं। ये देखिए इसको मैंने मिला दिया और तीनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद सबसे पहले सेफ्टी का ख्याल रखना है कि सेफ्टी ग्लास, मास्क, क्योंकि ये जब उड़ेगा स्प्रे इसके पार्टिकल्स आपके सांस में भी जा सकते हैं, आंखों में भी हार्म कर सकते हैं। तो ये देखिए अभी मैंने तैयार कर लिया इसको और मैं इसको स्प्रे करना शुरू करूंगा। ये देखिए स्प्रे करते हैं, धीरे धीरे इसको स्प्रे करना है और देखते हुए देखते हुए करेंगे, बस हल्का सा इसका प्रेशर। देखिए ये इस तरह से पहला कोट मैंने इसके अंदर डाल दिया। वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं आपको शॉर्ट करके दिखा रहा हूं। और इसके बाद 20 मिनट बाद हम डालेंगे सेकंड कोट। सेकंड कोट भी सेम उसी तरीके से स्प्रे इसका हम सेट कर लेंगे और देखिए धीरे धीरे स्प्रे बराबर इसमें हम डालते हुए चले जाएंगे। और जैसे हम सेकंड कोट डालेंगे आप देखेंगे इसमें बिल्कुल क्लियर होता चला जाएगा। सेकंड कोट पे बिल्कुल ये बराबर क्लियर, देखिए नई लाइट के जैसा अभी दिखने लग गया है ये। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका जो कोट है वो थोड़ा सा रुक रुक के डालेंगे, यानी कि थोड़ा सा जब रुकते हैं तब हमको इसकी क्लियरेंस समझ में आती है कि कहाँ पे कम है कहाँ ज़्यादा है। इसको एक परफेक्ट मैच दे देंगे बिल्कुल बराबर, यानी कि कहीं पे कम ज़्यादा ना रहे और ज़्यादा भी ना हो। ऐसा ना हो कि आपने स्प्रे बहुत ज़्यादा कर दिया तो वहाँ से फिर ड्रॉप्स के निशान बन जाएंगे। और डस्ट वगैरह मैंने आपको बताया, डस्ट पार्टिकल्स इसमें बिल्कुल भी नहीं जाने चाहिए, यानी कि हवा ना चलती हो उस समय इसको यूज़ कीजिए। और ये हमने इस पर डालना शुरू किया और बहुत अच्छे से इसको मिलाते हुए पूरा हमने मिला दिया। और साइड में जो मैंने कवर किया था वो इसी वजह से किया था कि इसके पार्टिकल्स जो हैं उड़ के ऊपर ना जाएं, यानी कि इस बाकी गाड़ी पे एक रफ की कोट ना बना दें। तो अब इसके बाद ये देखिए अभी भी इसके अंदर बच गया है, यानी कि केमिकल बहुत ज़्यादा है और इतना केमिकल है कि इसमें आप दो लाइटें फ्रंट की और दो लाइटें रियर की कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने बोलेरो की पुरानी लाइटें भी ले ली, इन लाइटों को भी मैंने रब करके लिया और रब करने के बाद इसके ऊपर भी मैंने स्प्रे। और ये जो पीयू clear coat की किट है, ये पूरी किट तीन केमिकल एक साथ मिलेंगे। ये मैंने लिया है 50 ग्राम की किट और ये किसी भी ऑटो पेंट वाली शॉप पे आप जाएंगे उसको बोलेंगे कि हमको पीयू clear coat की किट दे दीजिए 50 एमएल की, तो वो 50 एमएल की आपको एक किट बना के सेम इसी तरीके से दे देगा और इसको हम यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं एक घंटे बाद गाड़ी में इफेक्ट। और ये गाड़ी में इफेक्ट क्लियर हमको दिख रहा है और उस समय बिल्कुल भी ये लाइट ऐसी नहीं थी जैसे कि वही देखिए ये वाली लाइट चमक रही है, पहले ये लाइट ज़्यादा चमक रही थी और अब उसके कंपैरिजन में अगर हम देखें तो ये वाली लाइट उससे भी ज़्यादा चमक रही है, यानी कि बिल्कुल न्यू के जैसे लग रही है। इसको हम न्यू लाइट के साथ कंपेयर कर सकते हैं। और इसी तरह से ये पीछे वाली लाइट बोलेरो की जो मैंने की थी ये भी बिल्कुल न्यू के जैसे चमक रही है, जैसे कि बिल्कुल हमने अभी मार्केट से ली हो। तो इस तरह से कोई भी गाड़ी हो हम इस तरह से लाइट को रिस्टोर कर सकते हैं। और रही बात अगर थोड़ा बहुत इस गाड़ी में आपके स्क्रैच होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा नहीं है, हल्की सी हेजनेस है, तो उसके लिए मैं एक वीडियो और बनाऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा इससे भी आसान तरीका। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.